Hello everyone, myself Kritika and welcome back to Kritika Bsc classes. So today we are starting the CUET PG 2022 यानी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट में अगर आप पीजी में एडमिशन लेना चाहते हैं स्पेशली बीएचयू में, तो वहाँ पे आपको MSc Zoology से, एमएससी बॉटनी से, बायोकेमिस्ट्री से या फिर माइक्रोबायो से करना है, तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए। ये काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि मैम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी। आ, तो आज के इस वीडियो में स्पेशली हम यही डिस्कस करने वाले हैं, या फिर क्या हॉनेस्ट आपकी कंपलसरी है आपकी B H U P G admissions के लिए। सो आज के इस वीडियो में स्पेशली हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो चैनल पे पहली बार विजिट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड अगर आप हमारे TELEGRAM GROUP पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि अभी बीएचयू का जो पेपर होगा आपका कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी CUET करवाएगी, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग आपका पेपर होने वाला है। काफ़ी सारे मुझे कमेंट आ रहे हैं कि मैम यहाँ पे बीएचयू में अगर मुझे पेपर देना तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर पे चले जाना है और बीएचयू की ऑफिशियल साइट पे जाकर वहाँ से पोस्ट ग्रेजुएशन का आपका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को डाउनलोड करना है। इन्फॉर्मेशन बुलेटिन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी, वहाँ से भी जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल साइट पे जाकर इन्फॉर्मेशन बुलेटिन लेते हैं तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फाइनली होनी चाहिए। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम स्पेशली यही डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपको बीएचयू में MSc Zoology से, एमएससी बॉटनी से या फिर एमएससी माइक्रोबायो से या फिर बायोकेमिस्ट्री से किसी भी सब्जेक्ट से आपको MSc Zoology करनी है तो एटलीस्ट क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, ठीक है। तो स्पेशली इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमने ये पोस्ट ग्रेजुएशन बीएचयू का जो पेट का होता है इंफॉर्मेशन बुलेटिन से मैंने ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का स्क्रीनशॉट लिया है, जिसे कि मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगी, ठीक है। यहाँ पे आप minimum eligibility and durations of course under the post graduation test को देख सकते हैं, जो कि आपका बीएचयू पेट ही होगा। भाई स्पेशली हम इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के लिए आपका जनरल कोर्स के लिए जब एमएससी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए एंड आप किस सब्जेक्ट से करना चाहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि MSc in physics, chemistry, zoology, botany, computer science, geography, mathematics, statistics, psychology and home science. अगर आप इन किसी भी सब्जेक्ट से MSc Zoology करना चाहते हैं तो उसका जो ड्यूरेशंस होगा फोर सेमेस्टर होगा और जो ईयर होगा आपके टू इयर्स के कोर्स होंगे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यही है कि इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए। तो इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बीएससी हॉनेस्ट, अगर आपने बीएससी, अगर आप बीएससी हॉनेस्ट से कर रहे हैं तो भी आप इस जूलॉजी के लिए, स्पेशली हम जूलॉजी और बॉटनी की बात करें तो आप जूलॉजी और बॉटनी के लिए बीएससी अगर हॉनेस्ट आपका कंप्लीट है तो आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, आप MSc Zoology में एडमिशन्स ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपका बीएससी अंडर the 10+2+3 यानी आपका बीएससी सिंपल भी है, यानी आपने सिर्फ थ्री इयर्स का कोर्स किया है बीएससी का, तो भी आप 50 परसेंट अगर मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स हैं तो भी आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। आप जो MSc Zoology से कर सकते हैं, एमएससी बॉटनी से कर सकते हैं, ठीक है। In the aggregate in the science subjects, और आपका साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए, ठीक है। फिर ये आपका मिनिमम ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, या तो आप बीएससी हॉनेस्ट रहें या फिर आपका सिंपल बीएससी रहे, आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। जो में एमएससी बायोकेमिस्ट्री से करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो ड्यूरेशंस होता है आपका फोर सेमेस्टर होता है, जो ईयर्स होते हैं टू इयर्स का आपका कोर्स होता है, ठीक है। टू इयर्स का कोर्स होगा और आपकी फोर सेमेस्टर पेपर होंगे, ठीक है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो बीएससी हॉनेस्ट आपका होना चाहिए, बीएससी हॉनेस्ट इन बायोकेमिस्ट्री। अगर आपने बीएससी हॉनेस्ट में बायोकेमिस्ट्री से किया है तो आप एमएससी में एमएससी बायोकेमिस्ट्री से कर सकते हैं, या फिर आपको बीएससी होना चाहिए under the ten plus two plus three, यानी आपका सिंपल बीएससी भी है तो भी आप बायोकेमिस्ट्री में बायोकेमिस्ट्री से एमएससी कर सकते हैं। अगर आप बीएससी हॉनेस्ट में बायोकेमिस्ट्री आपका सब्जेक्ट है तो भी आप एमएससी बायोकेमिस्ट्री से कर सकते हैं। और अगर आपने सिंपल बीएससी किया है, जैसे थ्री इयर्स का कोर्स किया है बीएससी का, उसमें भी आपका एमएस जैसे कि जूलॉजी होता है, बॉटनी होता है, केमिस्ट्री होता है, तो अगर आपने जूलॉजी, बॉटनी और बायोकेमिस्ट्री लिया है, केमिस्ट्री है, तब आप एमएससी बायोकेमिस्ट्री में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं थ्री इयर्स कोर्स में, ग्रेजुएशन कोर्स में आपका ये सब्जेक्ट बायोकेमिस्ट्री होना चाहिए, ओके। कि मिनिमम जो मार्क होगा वो आपका फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए एग्रीगेट इन द साइंस, यानी साइंस में आपका मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क होगा तो आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, ओके। यहाँ पे अगर हम एमएससी माइक्रोबायो की बात करें कि अगर आप बीएचयू में माइक्रोबायो से एडमिशन लेना चाहते हैं तो फिर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो ड्यूरेशंस होगा आपके फोर सेमेस्टर ड्यूरेशंस होंगे, जो, जो आपका ईयर होगा वो टू इयर्स का कोर्स होगा, ठीक है। यहाँ पे इसकी लोकेशंस की बात करें तो लोके डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी होगा। यहाँ पे अगर हम सीट की बात करें तो मिनिमम आपके टेन सीट होगी, मैक्सिमम जो नंबर होगा आपका फोर्टी होगा। और जो फीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड पर एनम आपकी फ़ीस होगी, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे बीएससी हॉनेस्ट होना चाहिए। अगर आप बीएससी हॉनेस्ट हैं तो भी आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। अगर आप बीएससी अंडर टेन प्लस टू लेवल यानी सिंपल ग्रेजुएशन है तो भी आप माइक्रोबायो के लिए फॉर्म डाल सकते हैं। Any two of the following subject, यानी ये दोनों फॉलो आपके सब्जेक्ट होने चाहिए, बॉटनी, जूलॉजी, बायोटेक या फिर माइक्रोबायो या chemistry, industrial microbiology, life science, environmental science and secured in at least कम से कम आपका फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए in the aggregate in the concern degree. अगर आप यहाँ पे बीएससी हॉनेस्ट किए हैं, बीएससी आपका थ्री इयर्स का कोर्स है, तो इनमें आपका जो सब्जेक्ट फॉलो करेगा, अगर आप botany, zoology, biotech and microbio, chemistry, industrial microbio, life science या इन्वायरमेंटल साइंस से हैं, अगर 50% मार्क है तो आप एमएससी माइक्रोबायो के लिए बीएचयू में अप्लाई कर सकते हैं, आपको एडमिशन्स मिल सकता है। ओके, सो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया कि ताकि उनके जो भी डाउट हैं वो एटलीस्ट कम से कम क्लियर हो, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगी या फिर आपको वीडियो के माध्यम से ही बता दूंगी। चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एंड अगर आप हमारे TELEGRAM GROUP पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for the watching.